सो हाय गाइस तो हम सबको पता है कि मैथ्स का चाहे कोई भी चैप्टर हो, अगर हम लोग उसके क्वेश्चंस की कैटेगरीज बना लेते हैं तो वो चैप्टर बहुत ज़्यादा इजी हो जाता है। हाँ ये बात तो सच है, पर कैटेगरीज बनाने में टाइम बहुत लगता है और हमारे पास तो इतना टाइम है नहीं। सो व्हाट्सअप गाइस मैं हूँ धीरज, स्वागत करता हूँ आपका मेरे एक और नए वीडियो के अंदर। या आपके पास टाइम की कमी है और मेरे पास भी है, पर फिर भी मैं आपकी हेल्प करता हूँ, उसके बदले में आप तो कुछ करते नहीं, ना ही तो इस वीडियो को शेयर करते हो, ना ही तो चैनल को शेयर करते हो। तो सबसे पहले ये वाली बात, तो जो लोग इस चैनल के ऊपर नए हैं, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो और चैनल दोनों को ही अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो। शेयर कर दिया, thank you so much. So अब वीडियो को कंटिन्यू रखते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हो कि मैं पहले मैथ्स को पढ़ाता था, एक ही क्वेश्चन को लेता था, फिर उसको सॉल्व करता था, पर उसमें इतना मज़ा नहीं आता था, टाइम के साथ टाइम की वेस्टेज भी होती थी। पर अब ऐसा नहीं होगा। अब मैंने एक चैप्टर लिया, उसके कुछ कैटेगरीज बनाई, मैंने सारी बुक्स देख ली, R D, extempore, N C R T, ये तीन ही मैंने भाई, ये मैंने देख ली। और वेब पर भी मैंने बहुत सारे क्वेश्चंस को सर्च किया और इन क्वेश्चंस के बाद मैंने इनके कुछ टाइप्स बनाए, यानी कि कैटेगरीज बनाई। उन कैटेगरीज के बेस पे हमारे आने वाले वीडियोस होंगे। और मैं सबसे जो इतने भी हार्ड चैप्टर हैं, यानी कि स्टूडेंट के हिसाब से, मैं उन्हीं चैप्टर्स को टारगेट करूँगा। तो सबसे पहले तो आ गया है ये एरिया रिलेटेड टू सर्कल्स। इसकी हम कैटेगरीज के बारे में बात करेंगे और उन्हें कैसे सॉल्व करना है वो भी अपन बात करेंगे। सिर्फ बात नहीं करेंगे, सॉल्व करके भी दिखाऊंगा। तो सबसे पहले हमारी आ जाती है कैटेगरी नंबर वन। भाई इससे पहले ना यार वीडियो लाइक नहीं किया ना, प्लीज़ कर दो, दिल से बुरा लगता है यार वीडियो लाइक नहीं करते और ना ही वीडियो पूरा देखते हो, वीडियो आधा अधूरा देख के बस चले जाते हो। वीडियो भी पूरा देखिया करो और कोई कमी हो तो कमेंट बॉक्स में बताओ यार, और कमेंट बॉक्स में बताओ। और ऐसा मत समझना कि मैं उस कमी को पूरा नहीं करूँगा या फिर उस कमी को मैं ठीक नहीं करूँगा। मेरा फर्स्ट वीडियो देखो, उसके सजेशंस देखो और मैंने उन सारे सजेशंस को डाला है। सो सजेशंस प्लीज़ डालो अगर कोई सजेशन है तो, नहीं है तो फिर बस एंजॉय करो वीडियो को। So type one, type one ये क्वेश्चन है जिसके अंदर आपको एक रेडियस दे दिया है और आपको सरकमफेरेंस या फिर एरिया फाइंड करना है। तो सिंपली इसमें आपको कुछ नहीं करना, सरकमफेरेंस का फॉर्मूला लगाना है, यानी कि टू पाई आर और ये, और आपका आंसर आ जाएगा। जब एरिया की बात आती है तो आपको एरिया फाइंड करना है और इसका फॉर्मूला लगा दो, पाई आर का स्क्वायर। बस सिंपली ये आपका क्वेश्चन सॉल्व हो गया। और टाइप वन की कैटेगरी जो सबसे इजी थी वो ख़त्म हो गई। अब टाइप टू की कैटेगरी, टाइप टू की कैटेगरी क्या है? इसके अंदर वो क्वेश्चन है जिसके अंदर आपको सर्कल का एरिया दिया हुआ है और आपको सरकमफेरेंस फाइंड करना है।
अब अगर आप सरकमफेरेंस और एरिया के फॉर्मूले को अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको इन दोनों में क्या चीज़ कॉमन लग रही है, सोच के बताओ क्या चीज़ कॉमन लग रही है। भाई देखो, एक तो आर जो है वो कॉमन है और एक पाई जो है वो कॉमन है। तो अपन ऐसा लिख सकते हैं कि area of the circle is this. अब उस एरिया ऑफ द सर्कल में से आपको क्या करना है, रेडियस फाइंड करना है, क्योंकि अगर आपने रेडियस फाइंड कर लिया तो आप कुछ भी कर सकते हो और तो और आप उसका सरकमफेरेंस भी फाइंड कर सकते हो। अगर आप एरिया रिलेटेड टू सर्कल्स के किसी भी फॉर्मूले को उठाओगे तो उसके अंदर रेडियस ज़रूर है। तो सबसे पहले हर एक क्वेश्चन के अंदर रेडियस को फाइंड करो, रेडियस मिल गया सब कुछ मिल गया। कैसे हम लोग ट्रिगोमेट्री के अंदर सबसे पहले एक आइडेंटिटी को फाइंड करते थे, एक रेशियो को फाइंड करते थे, फिर सारे रेशियोज मिल जाते थे। बस वैसे ही इसके अंदर भी करो, सबसे पहले रेडियस को फाइंड करो, सबसे पहले रेडियस को टारगेट करो। तो एरिया आपको दिया हुआ है तो आप ऐसा कर दो, जैसे कि एरिया आपको दिया हुआ है ट्वेंटी फोर, तो ऐसा लिख दो भाई ट्वेंटी फोर इक्वल्स टू, फिर उधर वापस एरिया लिख दो, यानी कि पाई इंटू are का स्क्वायर। तो भाई अब पाई की वैल्यू तो पता है ट्वेंटी टू इंटू सेवन, तो ट्वेंटी फोर को उधर भेज दो और आर स्क्वायर को इधर लेके आ जाओ। तो बस इसको सॉल्व करने के बाद आपका रेडियस आपको मिल जाएगा। ये हो गई टाइप टू। अब बारी आती है टाइप थ्री की। अब टाइप थ्री क्या है भाई, तो टाइप थ्री के अंदर वो क्वेश्चन है जिसके अंदर आपको सरकमफेरेंस दिया हुआ है और आपको सर्कल का एरिया फाइंड करना है। तो इसके अंदर भी वही करना है, सबसे पहले आप रेडियस को फाइंड करो और फिर आप एरिया को बहुत ही ज़्यादा आसानी से फाइंड कर सकते हो। तो भाई ये तो हो गई हमारी तीन कैटेगरीज। सुनने में तो थी ये बड़ी ही आसान और भाई बहुत ही इजी और बहुत ही बहुत ही मज़ेदार कैटेगरीज थी, है ना, ऐसा आप सोच रहे होंगे। पर ये तो थी भाई बहुत इजी कैटेगरीज। अब इसके बाद हमारे पास कुछ और कैटेगरीज भी आती हैं। फर्स्ट, सबसे फर्स्ट जिसके अंदर आपको एरिया ऑफ सेक्टर फाइंड करना पड़ता है, ठीक है। उसके अंदर क्या है, उसके अंदर सिंपली आपको उसका फॉर्मूला लगाना है, theta upon three sixty into pi r square, बस आपका आंसर आ जाएगा। फिर इसके बाद length of the arc, area of O A B, area of segment, perimeter of the sector, ये वो चीज़ें हैं जिनके आपको डायरेक्ट फॉर्मूलेज मिल जाएंगे और आपको उन डायरेक्ट फॉर्मूलेज को बस क्वेश्चन के अंदर पुट करना है और आपका आंसर आ जाएगा। आज का वीडियो बहुत छोटा है क्योंकि देखो अभी लेट बहुत ज़्यादा हो गया है, एट फिफ्टी थ्री हो रहा है, आपके लिए नहीं होगा पर मेरे लिए हो गया है। सो, तो लेट हो चुका है। तो कल वाला जो वीडियो होगा उसी के अंदर मैं सबसे हार्ड वाली जो कैटेगरी है उसके क्वेश्चंस लेके आऊँगा। इसके अंदर बहुत इजी वाली कैटेगरीज थी, ठीक है। So thank you.
प्लीज़ यार शेयर कर दो। मुझे पता है कि ये वीडियो मतलब ऐसा समझ रहे हो कि क्या यार ये सारी बातें तो हमको पहले से पता थी। हाँ पता थी, पर हम लोग बहुत बार क्वेश्चन इतना मतलब घुमा के दे देते हैं ना कि हम सोचते हैं यार ये क्वेश्चन तो मैंने कभी देखा ही नहीं, कहीं देखा ही नहीं यार, पर वो क्वेश्चन हमने देखा हुआ है और वो बहुत ही ज़्यादा ईजी होता है। सो, इसीलिए मैंने कैटेगरीज बनाई है। So thank you so much अगर आपने वीडियो को यहाँ तक देखा।